हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा पावर के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों आज के दिन भी टाटा पावर के शेयर में गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। लगातार दोस्तों ये शेयर गिरावट की चपेट में आता हुआ देखने को मिल रहा है। आज शुरुआती कामकाज में शेयर ने 280 का आंकड़ा छुआ, लेकिन दोस्तों वहां से फिर अब शेयर में गिरावट देखने को मिली है और ऑलमोस्ट दो सौ इकहत्तर रुपए के आसपास दो सौ तिहत्तर रुपए पर शेयर क्लोजिंग देने में कामयाब होता हुआ देखने को मिल रहा है। काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कमेंट्स करके मुझे बताया कि सर हमने 295 पर शेयर बाय करा है, सर हमने 300 की कॉल खरीद रखी है, अब क्या होगा दोस्तों उन सभी चीज़ों का और क्या होंगे अब मंडे के टारगेट यानी 18 अप्रैल के इंट्राडे के टारगेट, स्टॉप लॉस और रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आज के मार्केट्स की बात करें तो दोस्तों आज के ही नहीं बात करें, अगर अपन पूरे हफ्ते की बात करें तो हफ्ते में निफ्टी ने लगभग 400 अंकों से भी ज़्यादा की गिरावट करके दिखा दी है। ऑलमोस्ट 18,000 के लेवल्स पर थे मार्केट्स एंड अभी 17,400, 450 के लेवल्स पर आ गए। तो डेफिनेटली दोस्तों थ्रू आउट द आप कह सकते हैं कि मार्केट्स में गिरावट होती हुई देखने को मिली है और सबसे ज़्यादा गिरावट में जो पार्टिसिपेशन है वो आप लोगों को, अ, मिड कैप में देखने को मिल रहा है। वहीं मिड कैप उछलता हुआ देखने को मिला और अब दोस्तों मिड कैप नेगेटिव में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। आज throughout the day mid cap positive में ट्रेड कर रहा था, लेकिन अचानक से मार्केट्स में काफी बड़ा डिप देखने को मिलता है और आप देख सकते हैं 8 अंक नीचे आज निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर एनर्जी इंडेक्स की बात करें तो एनर्जी इंडेक्स बेतहाशा तेजी करता हुआ देखने को मिल रहा है और उस तेजी को लीड कर रहा था ओएनजीसी, गेल जैसे बड़े-बड़े काउंटर्स। वहीं गिरावट कौन से काउंटर्स कर रहे थे आप देख सकते हैं आज एनर्जी इंडेक्स में टॉप लूजिंग काउंटर्स में टाटा पावर का नाम शामिल है। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट आधे परसेंट के ज़्यादा की गिरावट आज इस शेयर में दर्ज होती हुई देखने को मिली है। पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन भी एक ऐसा शेयर था जिसमें गिरावट दर्ज हुई है। 31 मिलियन की वॉल्यूम शेयर में होती हुई देखने को मिल रही है और अब शेयर फिर से वही साइडवेज मोमेंटम करता हुआ देखने को मिल रहा है। जहां पहले अडानी पावर के स्टॉक में एक शानदार तेजी होती हुई देखने को मिली थी, तब टाटा पावर का शेयर आपको कंसोलिडेट करता हुआ देखने को मिला। लेकिन जब टाटा पावर के शेयरों में शेयर में तेजी होना शुरू हुई, वैसे ही दोस्तों मार्केट की सिचुएशंस खराब होती हुई देखने को मिली और मार्केट्स गिरते हुए देखने को मिले। ऐसा ही दोस्तों पहले हुआ था जब शेयर ढाई सौ रुपये का आंकड़ा नहीं क्रॉस कर पा रहा था, ढाई सौ रुपये का आंकड़ा क्रॉस किया एंड देन मार्केट्स में गिरावट हो गई। एंड अभी ऐसा ही हुआ, ऑलमोस्ट 298 से स्टॉक का रिवर्सल आता हुआ देखने को मिला एंड अभी दो सौ सत्तर रुपये के लेवल्स पर स्टॉक आ गया है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 28 पॉइंट्स का फर्क आपको देखने को मिल रहा है फ्रॉम इट्स हाइज। अब दोस्तों बात करें अगर दिन की रेंज की, तो आज दोस्तों शुरुआती कामकाज में एकदम एग्जैक्टली ऐसा लग रहा था कि स्टॉक अब सारी गिरावट भूलता हुआ देखने को मिलेगा एंड एक नया BREAKOUT स्टॉक में देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता हुआ देखने को मिला।
स्टॉक में गिरावट आज के दिन भी कंटिन्यू होते हुए देखने को मिली और लगातार शेयर गिरावट करता हुआ देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट दोस्तों नौ परसेंट ये शेयर नीचे आ गए अपने बावन हफ्तों के हाइस से। जी हाँ दोस्तों, फिफ्टी टू वीक हाइस से नौ परसेंट नीचे ये ट्रेड कर रहा है। टाटा पावर इस शेयर का नाम है और आज के दिन भी दोस्तों शेयर में शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ देखने को मिल रहा है। लगातार चौथे दिन में पढ़ रहा हूँ दोस्तों कि शॉर्ट शॉर्ट बिल्डअप स्टॉक में जारी है, लेकिन आज के दिन पिचानवे ब्लॉक डील शेयर में दर्ज होती हुई देखने को मिली है। अगर फ्यूचर की बात कर ले तो फ्यूचर्स में भी दोस्तों आप देख सकते हैं स्टॉक का प्राइस काफी नीचे चलता हुआ देखने को मिल रहा है। प्लस अगर दोस्तों टेक्निकल ट्रेडिंग की बात करें, टेक्निकली शेयर अभी भी वेरी बुलिश जोन में दिखा रहा है, लेकिन दोस्तों डेफिनेटली स्टॉक में बियरिश मोमेंटम अब बन चुका है। अगर स्टॉक के रेजिस्टेंस की बात करें तो आज शेयर ने एक भी रेजिस्टेंस हिट नहीं किया और आज शेयर दोस्तों अगर बात करें कि अब दोस्तों तो सपोर्ट बन रहा है स्टॉक के लिए, एकदम उसके दहलीज पर खड़ा है। दो सौ सत्तर रुपए के लेवल्स पर शेयर अब ट्रेड करना चाह रहा है। अगर दोस्तों दो सौ सत्तर रुपए का लेवल भी शेयर तोड़ देगा तो अगेन शेयर में गिरावट बन सकती है। मैं आपको बार बार कहूंगा दो सौ सत्तर रुपए अपनी पोजीशंस में फाइनल स्टॉप लॉस लेके चले। अगर दो सौ सत्तर का लेवल आता है तो प्लीज़ अपना शेयर एग्जिट करने में डाल दीजिए। अगर उसके लेवल्स के नीचे और शेयर फिसलता है तो आप कह सकते हैं कि दो सौ पैंसठ और दो सौ अट्ठावन रुपये की जगह भी स्टॉक में बन सकती है। तो डेफिनेटली दो सौ सत्तर रुपये फाइनल स्टॉप लॉस लेके चलिए। अगर मंडे के दिन शेयर टू एटी वन के ऊपर ट्रेड करता है तो आप डेफिनेट स्टॉक में बाइंग पोजीशन ले सकते हो और इंट्राडे में टू एटी एट से टू नाइनटी थ्री तक का टारगेट आपको स्टॉक में देखने को मिल जाएंगे एनी how. क्योंकि दोस्तों अगर टू एटी वन के ऊपर शेयर निकला तो स्टॉक में होगी तगड़ी शॉर्ट कवरिंग। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक में होगी तगड़ी शॉर्ट कवरिंग अगर 281 के जोन से ऊपर ये शेयर ट्रेड करने का। अगर दोस्तों स्टॉक के प्राइस परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देख सकते हैं लाजवाब रिटर्न है लॉन्ग टर्म में, लेकिन शॉर्ट टर्म में अगर देखें तो 17% के रिटर्न है, तीन महीने में 11% के रिटर्न है। डेफिनेटली शॉर्ट टर्म में कंपनी ने ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर अपन देखें तो ढाई सौ परसेंट के रिटर्न, दो सौ परसेंट के रिटर्न और शॉर्ट टर्म में स्टॉक ने अच्छे अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए। तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक को बाय कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म के नजरिए से बाय ना करें, क्योंकि शॉर्ट टर्म में यही दोस्तों स्टॉक घूमता रहता है। एंड आप कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म में तो कंपनी के रिजल्ट्स काफ़ी शानदार आते हुए देखने को मिलेंगे, प्लस आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इस कंपनी में लॉन्ग टर्म में होता हुआ देखने को मिल सकता है। प्लस अगर दोस्तों स्टॉक के वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम में भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है। पाँच करोड़ शेयर्स कल के दिन ट्रेड होते हुए नजर आए थे और आज के दिन मात्र तीन करोड़ शेयर्स ट्रेड होते हुए देखने को मिले। तो डेफिनेटली दोस्तों वॉल्यूम्स में काफी बड़ी गिरावट आपको टाटा पावर के शेयर में दर्ज होते हुए देखने को मिल रही है। कंपनी की अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न एकदम लाजवाब है कंपनी का। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट हिस्सा एफ I I own करते हैं, ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स परसेंट हिस्सा प्रमोटर्स ओन करते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों ये होता है कि प्रमोटर्स के पास मैक्सिमम हिस्सेदारी हो, क्योंकि दोस्तों डिसीजन मेकिंग का जब बात आता है तो प्रमोटर्स के पास ही हमेशा मैक्सिमम हिस्सेदारी होती होनी चाहिए और ऐसा ही है दोस्तों इस कंपनी में।
47 परसेंट हिस्सा प्रमोटर्स ओन करते हैं, 26 परसेंट हिस्सा पब्लिक ओन करती है एंड 16 परसेंट हिस्सा डीआईआई ओन करते हैं, प्लस 11 परसेंट का हिस्सा एफ I I own करते हैं। एफ I I उन्हीं कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करते हैं जिनका long term perspective, short term perspective और उनकी balance sheet, financial statement, profit loss सब चेक करने के बाद एफ I S in companies में पैसा इन्वेस्ट करते हैं। और डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में कंपनी का व्यू काफ़ी पॉजिटिव और मेरी भी यही सलाह है कि आप इसमें बाइंग कर सकते हैं और अच्छा खासा टारगेट आपको आने वाले एक से दो सालों में कंपनी में देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों अगर स्टॉक के चार्ट्स की अगर बात कर ले तो आप देख सकते हैं स्टॉक के चार्ट्स पर क्लियरली मेंशन है कि स्टॉक में आपको एक रेंज का BREAKOUT देखने को मिला था, लेकिन वो अब रेंज का BREAKOUT अब कंसोलिडेशन में परिवर्तित होता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अगर अपन स्टॉप लॉस की अगर और नीचे के सपोर्ट, सपोर्ट स्टॉप लॉस की बात करें तो आप देख सकते हैं दो सौ साठ रुपए के लेवल से स्टॉक में एक तगड़ा BREAKOUT देखने को मिला और शेयर two hundred ninety eight rupees के दर्शन करके आया। लेकिन अगर अभी अपन शॉर्ट टर्म के चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं बीते पांच दिनों में शेयर ऑलमोस्ट 292 के लेवल से अभी 272 के लेवल पर आ गया है। तो ऑलमोस्ट बीस रुपए की गिरावट शेयर में देखने को मिल गई है। और ऐसी कोई बैड न्यूज़ भी नहीं थी, बस मार्केट्स में थोड़ी आप कह सकते हैं कि बिकवाली देखने को मिल रही थी, बट डेफिनेटली स्टॉक ने आप कह सकते हैं कि तेजी में कम तेजी और गिरावट में ज्यादा गिरावट करके दिखाई है। और I think so जिस हिसाब से स्टॉक में पैटर्न बन रहा है, अब स्टॉक को जो अपने मेजर रेजिस्टेंस है उनके ऊपर टिकना होगा। अगर एक भी क्लोजिंग दोस्तों शेयर में 280 प्लस में आती हुई देखने को मिली तो मैं कह सकता हूं कि दोस्तों आने वाले एक हफ्ते के अंदर शेयर आपको तीन सौ रुपए से भी ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली अगर दो सौ अस्सी रुपए के ऊपर क्लोजिंग आए तो आप पोजीशन स्टॉक में बना सकते हैं और तीन सौ रुपए के लक्ष्य आपको शॉर्ट टर्म में टाटा पावर के शेयर में देखने को मिल जाएंगे। तो ये कुछ लेवल है आपको ध्यान में रखने होंगे। एंड अगर कल के लेवल्स की मैं बात करूं तो कल आपको सीएमपी पर खरीदारी करके चलना होगा और मेरा पहला ही टारगेट दोस्तों दो सौ अस्सी रुपए का होगा। जी हाँ दोस्तों, मंडे की बात कर रहा हूं मैं। दो सौ अस्सी रुपए के लक्ष्य के साथ आपको इस स्टॉक में खरीदारी करके चलना होगा और स्ट्रिक्ट आपका स्टॉप लॉस होगा दो सौ सत्तर रुपए का। अगर दो सौ सत्तर रुपए के नीचे शेयर फिसलता है तो मेरी यही आपकी सलाह होगी कि स्टॉक में आप एग्जिट कर लीजिए, थोड़ा और नीचे आपको मिल सकता है ये स्टॉक 258 के लेवल्स पर मिल सकता है, then आप अक्यूमुलेट कर सकते हैं। तो डेफिनेटली दो सौ सत्तर रुपए के स्टॉप लॉस के साथ दो सौ अस्सी रुपए के टारगेट के लिए आप टाटा पावर के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हैं और काफी अच्छे टारगेट्स आपको इस शेयर में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends watching this video.